Hello my YouTube family, welcome back to my channel Seema's Sweet Kitchen. I hope कि आप सब अच्छे होंगे। तो फ्रेंड, मैं सीमा यादव फिर से हाजिर हो गई हूँ आप सबके सामने एक यूनिक सा और प्यारा सा केक डिज़ाइन लेकर। तो ये बहुत ही छोटा सा केक है और ये भी मैंने न्यू ईयर पे ही बनाया था और ये मेरी रेगुलर कस्टमर हैं। इन्होंने मेरे को बोला कि एक छोटा सा केक चाहिए, हमारे बच्चों की जिद है। वैसे हम न्यू ईयर पर केक नहीं काटते, बच्चे जिद कर रहे हैं तो बच्चों की बात माननी पड़ेगी। तो आप बहुत छोटा सा एक केक हमारे लिए बना दीजिए, आप कितना छोटा बना सकती हैं उतना छोटा आप बना दीजिए। तो मैंने इसके लिए लिया था 80 ग्राम प्रीमिक्स और इसका बैटर बनाकर मैंने इसका बेस बनाया है 4 इंच के केक टिन में। तो फ्रेंड, ये बनकर रेडी जो हुआ था। और फ्रेंड्स, चाहे केक बड़े हों चाहे छोटे हों, टाइम उतना ही लगता है लेयरिंग में, क्रम कोटिंग में और फाइनल आइसिंग में। जितना कि बड़े केक में लगता है उतना ही छोटे में भी लगता है। पर मुझे उनके लिए केक बनाना था, मैंने मना नहीं किया उनके ऑर्डर के लिए, क्योंकि वो मेरे फर्स्ट कस्टमर हैं। जब मेरा मेरा काम शुरू हुआ था, मैंने काम शुरू किया था, तो फर्स्ट ऑर्डर उन्हीं का आया था केक का। और आज मेरा बहुत अच्छा काम चल रहा है, तो मैं उनको अपने लिए लकी मानती हूँ और उनके लिए मैं कभी भी मना नहीं करूँगी किसी भी काम के लिए, चाहे वो छोटा हो चाहे बड़ा हो। और उनके लिए केक बनाने में मुझे हमेशा खुशी मिलती है। तो जो होम बेकर हैं और इस टाइप के केक बनाते हैं मेरे जैसे आर्टिस्टिक केक, तो ये वीडियो उनके लिए हेल्प कर सकती है। तो छोटे केक पर कैसे डिज़ाइन बनाना है तो प्लीज़ वीडियो को पूरा देखें, स्किप ना करें, ये आपकी हेल्प भी कर सकती है ये वीडियो। तो देखिए, मैंने पहले नाइफ से इस पर पैटर्न दे दिया है एक, और एक पाइपिंग बैग में भरी है मैंने ब्लू कलर की क्रीम और लगाया है छोटा star nozzle, और इससे मैं बना लूँगी वेंटेज स्टाइल बॉर्डर। और ये बॉर्डर बहुत अच्छा लगता है, जैसे पुराने ज़माने में वेंटेज केक होते थे उन पर बनाए जाते थे, मैंने उसी तरह का ही इस पर बॉर्डर बना दिया है। तो देखिए कितना प्यारा लग रहा है हमारा बॉर्डर बनने के बाद। और इसी नोजल और इसी क्रीम से मैं नीचे भी बॉर्डर दूंगी। और जो ये मैं नीचे बॉर्डर बना रही हूँ ये बहुत कॉमन सा बॉर्डर है, ज़्यादातर बेकर इसी का यूज़ करते हैं, इसी को बनाते हैं अपने केक में। और अभी थोड़ी सी क्रीम में मैंने मिलाया है बरगंडी कलर और बना ली है बरगंडी कलर की क्रीम। तो एक रोजेस बनाया है और दो छोटे छोटे स्टार बना लिए हैं मैंने star nozzle से ही। और फ्रेंड, मैंने इसमें छोटे star nozzle का ही यूज़ किया है पूरे डिज़ाइन में। और थोड़े से स्टार बना लूँगी मैं लाइट पिंक कलर की क्रीम से। इससे पहले मैंने अभी एक केक बनाया था जस्ट इससे पहले ही, उसमें से क्रीम बच गई थी। और अब मैं ग्रीन कलर से बना लूँगी लीफ। और लीफ के लिए मैंने कोई नोजल यूज़ नहीं किया है, बस पाइपिंग बैग को आगे से कट किया है। और जो इसमें मैंने कलर मिलाया है वो है आ, लीफ ग्रीन कलर, जो क्रीम में कलर मिलाया है। और एक होता है गार्डन ग्रीन, तो गार्डन ग्रीन मैं नहीं यूज़ करती हूँ पत्तियों के लिए। और कुछ मैं डाल रही हूँ इसमें कलरफुल पर्ल, ये एडिबल पर्ल हो सक होते हैं, इन्हें हम खा सकते हैं। तो देखिए एडिबल पर्ल मैंने डाल दिए हैं, एक पर्ल डाल दिया है मैंने जो बीच में रोज़ बनाया है उसके ऊपर, और छोटे छोटे जो और स्टार हैं उनके ऊपर भी मैंने ये पर्ल डाल दिए हैं। तो देखिए ओवरऑल लुक कैसा लग रहा है हमारे केक का।
आई होप कि ये वीडियो आपके लिए यूज़फुल होगी और और भी आपको कोई डिज़ाइन देखना है मेरे केक के तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। और बीच बीच में मैं यहाँ पर स्टार बना रही हूँ, यही ब्लू कलर की क्रीम से। और इसमें भी एक एक पर्ल मैं लगा दूँगी इसके बीच में। तो केक मेरा हो गया है रेडी। कैसा लग रहा है प्लीज़ कमेंट करके बताइए। अगर ये वीडियो आपको थोड़ी सी भी यूज़फुल लगी है तो प्लीज़ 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 मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, मुझे सपोर्ट करिए और आगे भी ऐसे ही वीडियो देखने के लिए मेरे चैनल पर बने रहें। और एक प्यारा सा कमेंट ज़रूर करें। आपका कमेंट हमारा मोटिवेशन बढ़ाता है और आगे अच्छे अच्छे डिज़ाइन लाने की हमें प्रेरणा देता है। और फ्रेंड कुछ भी सीखना है तो प्लीज़ कमेंट करके आप बता सकते हैं, मैं उस पर एक सेपरेट वीडियो लेकर आऊँगी। आगे भी मैं बहुत सारी यूज़फुल वीडियो लेकर आऊँगी आप लोगों के लिए कि कुकीज़ कैसे बनाते हैं या ब्राउनी कैसे बनाते हैं। बस मुझे अभी ऑर्डर से टाइम नहीं मिल रहा है, बहुत सारे ऑर्डर मेरे पास अभी आ रहे हैं केक के। जैसे ही मुझे टाइम मिलेगा मैं आपके लिए कुकीज़ और ब्राउनी वगैरह की भी वीडियो लेकर आऊँगी कि घर पर कैसे बनाएं कढ़ाई कुकर में। तो ये है मेरे केक का ओवरऑल लुक, कैसा लगा प्लीज़ कमेंट करके बताइए। तो मिलते हैं एक न्यू और इंटरेस्टिंग वीडियो में। Bye bye and take care.